सो, दोस्तों इस वीडियो पे हम लोग बात करने वाले हैं एक्चुअली ECS T10 जो चल रहा है और फर्स्ट मैच जो है उसके बारे में। यहाँ पे एक न्यू टीम खेलने वाला है दोस्तों। सो UCB vs BUB जो दो घंटे बाद ये मैच स्टार्ट होने वाला है, इसके बारे में हम थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करेंगे क्योंकि मैच काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक टीम न्यू है तो काफ़ी सारे न्यू प्लेयर्स जो कि खेल रहे हैं। सो दोस्तों पहले मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर अभी तक जुड़ा नहीं है तो ज़रूर ज्वाइन करें ताकि आपको मैं स्टैट्स भी प्रोवाइड करूँ टेलीग्राम पर। जैसे आप देख सकते हो ऐसे स्टैट्स प्रोवाइड किया जाता है बैटिंग ऑर्डर के साथ, और साथ में दोस्तों आपको Final Team भी प्रोवाइड किया जाएगा। और उसके लिए हमारे टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हो। दो टेलीग्राम चैनल है, दोनों में से आप किसी भी ज्वाइन कर लो। ज़्यादातर एक टेलीग्राम पे आपको ECS provide किया जाएगा, दूसरे में आपको इंटरनेशनल मैचेस प्रोवाइड किया जाएगा। सो आ, बहुत अच्छा ऑप्शन है, आप चाहो तो ज्वाइन कर सकते हो हमारे टेलीग्राम चैनल। चलिए हम बात करेंगे दोस्तों इस वीडियो पे कि इस मैच के लिए जो न्यू टीम एडेड है और उनके बारे में हम बात करेंगे। यहाँ पे यूनाइटेड का जो टीम है, यहाँ पे जो टिक मार्क रखा हुआ है, मतलब जो ग्रीन टिक दिया हुआ है, बहुत सारे प्लेयर्स ऐसा है जिनको आप अपनी टीम पे कैप्टन वाइस कैप्टन के तौर पे सिलेक्ट कर सकते हो। प्लेयर अच्छे हैं, बाकी जो प्लेयर्स है उनको आप रोटेशन पे पिक कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो, जैसे कि पहले हम बात कर लेते हैं ग्रीन टिक वाला प्लेयर्स की और जो बेस्ट प्लेयर है उनके बारे में। अमित परिहर जो कि इनके लिए टॉप ऑर्डर बैट्समैन है, प्लस फुल बॉलिंग करते हैं। सो आप इनका परफॉर्मेंस देख सकते हो, पंद्रह मैच पे एक सौ उनचालीस रन, पच्चीस ओवर बॉलिंग किया है, यानी पंद्रह तीस ओवर की जगह पच्चीस डाला है, एट विकेट्स उनको मिला है। अगर हम बात करें इनकी टी ट्वेंटी के तो उन्नीस मैच पे one ninety one run, eighteen wicket. So अच्छे बॉलर है एक्चुअली, साथ में आपको बैटिंग पे भी कुछ रन बना के देंगे। सो एक अच्छे ऑलराउंडर के तौर पे ऑब्वियसली आप इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन के तौर पे सिलेक्ट कर सकते हो। दूसरा है विनोद विनोद रविंद्रन जो कि ओपन करते हैं और पावर हिटर बैट्समैन भी है, और साथ में बॉलिंग में मतलब ऐसा है कि विकेट कीपिंग भी करते हैं। ये बॉलिंग एक ही मैच पे किया था, दो ओवर में दो विकेट्स मिला था इनको, और बाकी टोटल परफॉर्मेंस में अगर देखा जाए तो छः विकेट्स मिला था। इनका जो टी टेन का जो परफॉर्मेंस है फोर्टीन मैच पे फोर फिफ्टी सेवन रन, बहुत अच्छे है, काफ़ी अच्छे एवरेज है। सो, ये प्लेयर को आप अपनी टीम पे कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए सिलेक्ट कर सकते हो। तीसरा है <clears throat> असीता द्रपू रेड्डी जो कि बहुत अच्छे प्लेयर है, टॉप ऑर्डर बैटिंग करते हैं। दस मैच पे दो सौ उन्नीस रन के साथ अठारह ओवर बॉलिंग डाला है, बीस के जगह अठारह डाला है, काफ़ी अच्छे आप कह सकते हो, पांच विकेट्स भी मिला है। सो एक अच्छे ऑलराउंडर के तौर पे द्रपू रेड्डी को आप अपनी टीम पे कैप्टन और वाइस कैप्टन के तौर पे सिलेक्ट कर सकते हो। बाकी यहाँ पे एक और है धीराज गायकवाड़ जो कि विकेट टेकर बॉलर है, आठ मैच पे आठ ओवर डाला है, छः विकेट्स लिए है। इन्होंने पूरा और बॉलिंग नहीं डाली है, पर ऐसा है कि इस मैच के लिए जहाँ पे थोड़ा सा बॉलिंग ऑप्शन कम है तो लगता है कि आज पूरा ओवर डाल सकता है, ठीक है। उसके बाद अगर देखा जाए तो ग्रीन टिक में कोई भी प्लेयर्स नहीं, बाकी जो प्लेयर्स होंगे इनके लिए आप रोटेशन पे पिक कर लेना। टीम अगर देखा जाए तो ओपोनेंट की तो और ओपोनेंट से थोड़ा सा वीक नज़र आ रहा है मुझे। बाकी ऑब्वियसली फोर्टी सिक्सटी कह सकता हूँ कि इस टीम की चांसेस फोर्टी परसेंट रहेंगे तो ओपोनेंट का चांसेस सिक्सटी परसेंट रहेंगे इस मैच को जिताने के लिए। और बात करेंगे बाकी सारे प्लेयर्स की तो इजारुल्ला जो कि इनके लिए मिडिल ऑर्डर बैटिंग करते हैं, पार्ट टाइम बॉलिंग करते हैं। हालांकि इनको आप अपने ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, सिंगल के लिए शायद बेस्ट नहीं रहेंगे। बाकी देखा जाए तो दोस्तों अनिल पटनायक है जो कि 10 मैच पे 13 रन ही बनाए हैं। और अगर हम बात करें टी ट्वेंटी की तो 32 मैच पे 348 रन इन्होंने बनाए हैं दोस्तों, 8 ओवर बॉलिंग की है। तो अनिल की जो है सिलेक्शन काफ़ी हाई रहते हैं, पता नहीं इस बार क्या रहेंगे, बट हाई रहते हैं, बस इनको लेने की ज़रूरत नहीं। टी टेन में तो इनका कुछ अच्छा परफॉर्मेंस आप देख भी रहे हो कि कुछ है नहीं, ठीक। उसके बाद है फरेल जो कि इनके लिए 9 मैच पे 8 ओवर बॉलिंग की है, 4 विकेट्स लिए टी टेन में। टी ट्वेंटी में 32 मैच पे 348 रन बनाए हैं, सॉरी दो मैच पे 2 ओवर बॉलिंग करके कोई विकेट्स इनको मिला नहीं। तो ये फुल टाइम बॉलिंग नहीं कर रहे, पार्ट टाइम बॉलिंग करते हैं, एक ओवर एक आध ओवर मिल जाएंगे। सो आप ग्रैंड लीग में इनको रोटेशन पे पिक कर सकते हो, बट सिंगल के लिए शायद आपको छोड़ना ही बेस्ट रहेंगे। उसके बाद दोस्तों अजीत है, अजीत की बात करें 8 मैच से 2 ही ओवर बॉलिंग डाला है, 1 विकेट्स मिला है, तो प्लेयर उतनी खास नहीं, रोटेशन पिक के लिए तो ओके है, बट ग्रैंड लीग के लिए बिल्कुल नहीं, सॉरी सिंगल के लिए बिल्कुल नहीं। जैक मुरेल जो कि 6 मैच पे 48 रन बनाए है, लोअर ऑर्डर बैटिंग करते हैं, पावर हिटिंग करते हैं लोअर ऑर्डर में, यानी नीचे जाके बैटिंग करेंगे वो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मधु है, मधु की अगर हम बात करें 2 मैच पे कोई भी do not bat और बॉल, सो इनको बैटिंग भी नहीं मिला है, बॉलिंग भी मिला नहीं है। 13 मैच पे 40 रन, 4 over, 0 wickets, T twenty performance है। उसके बाद है मार्क, मार्क की अगर हम बात करें इंटरनेशनल इन्होंने खेला है, 3 मैच पे 6 ओवर बॉलिंग किया है, तो ये अच्छी बात है कि 3 मैच पे 6 ओवर इंटरनेशनल पे बॉलिंग किया है, 1 विकेट्स भी मिला है। और अगर हम बात करें ईसीएस पे तो एक मैच पे 1 ओवर बॉलिंग करके 1 विकेट्स मिले हैं। टी ट्वेंटी में अगर देखा जाए तो 13 मैच पे 100 रन भी बनाए हैं, 41 ओवर भी डाला है, 8 विकेट्स भी मिला है। सो एक ऑलराउंडर है जो कि आप कह सकते हो इनको भी टिक मार दिया जा सकता है, क्योंकि प्लेयर इंटरनेशनल भी खेले हैं, 100 रन भी बनाए है टी ट्वेंटी डोमेस्टिक में, उनके क्लब डोमेस्टिक क्लब टी ट्वेंटी में। सो प्लेयर अच्छे हैं, मार्क को अगर आप चाहो तो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए, तो प्लेयर अच्छे हैं। उसके बाद है सौरभ मेहता जो कि 2 मैच पे 17 रन 3 ओवर बॉलिंग की है। अभिषेक सेट्टी 3 मैच 4 ओवर बॉलिंग की है, विकेट्स नहीं मिले हैं। राजा गौर 2 मैच पे 2 ओवर बॉलिंग किया है। गुलाम अब्बास की मुझे परफॉर्मेंस नहीं मिला है। सो ये रहा यूनाइटेड की आ, जो है <clears throat> stats. बाकी अगर हम बात करें बुडापेस्ट ब्लेंडर्स की तो यहाँ पे पहले भी 2 मैच हो चुके हैं, आप चाहो तो 2 मैच की स्टैट्स आपको प्रोवाइड करा दूंगा मैं, जो भी मतलब 2 मैच पे उनकी स्कोर कार्ड वगैरह रहा था ओब्वियसली। बाकी देखा जाए तो इनके आ, कुछ टिक मार्क मतलब पहले से किया हुआ है इनके लिए। सलमान खान जैसे मैंने टिक करके रखा था, अली यलमज जो कि काफ़ी अच्छे प्लेयर है, आपने लास्ट मैच पे भी देखा होगा। अली जो कि टॉप ऑर्डर में बैटिंग भी कर लेते हैं, इनको मतलब मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करते हैं, हालांकि दोनों मैच पे इनको बैटिंग पे मौका नहीं मिला है अली अलमाज को। प्लेयर अच्छे हैं, 20 मैच पे 141 रन, 33 ओवर बॉलिंग, 15 विकेट, दोनों मैच पे विकेट लिया है लास्ट दोनों मैच पे। सो ऑब्वियसली आप ग्रैंड लीग में तो ज़रूर पिक करना as a captain, but single के लिए शायद हमारे पास और भी कुछ ऑप्शंस रहेंगे। संदीप मोहनदास जो कि इनके लिए स्ट्राइकर है, स्ट्राइक बॉलर है, आपको डेथ ओवर पे भी बॉलिंग में देख सकते हो आप। और टी टेन है तो ज़्यादातर डेथ बॉल के कुछ होते नहीं यहाँ पे, सारे ओवर डेथ ओवर होते हैं, मतलब इनके लिए पावर हिटिंग करते हैं। सो मोहनदास इनके लिए काफ़ी अच्छे हैं, इंटरनेशनल पे ज़्यादातर स्ट्राइक बॉलर के रूप में खेलते हैं ये। और 21 मैच पे 14 विकेट्स भी मिला है और फर्स्ट मैच पे अगर देखा जाए तो इन्होंने दो विकेट्स ली थी जो कि पहल काल की मैच पे हुआ है। कलूम <clears throat> की अगर हम बात करें दो मैच पे 21 रन एक विकेट से प्रीवियस ईयर की, अभी इस ईयर में भी वो ओपनिंग में बैटिंग कर रहे हैं। सो अच्छी बात है कि इनको आप अपनी टीम पे कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो, बट लास्ट मैच पे इन्होंने बॉलिंग नहीं किया है। दो मैच हुआ, एक में इन्होंने बॉलिंग किया, दो मैच पे कुछ तीस रन देके एक wicket plus twenty one run. Second match पे आ, मुझे एग्जैक्ट रन तो याद नहीं आ रहा है, बट बॉलिंग नहीं किया था। सो ये ऑप्शंस है जहाँ पे आप अपने सिंगल के लिए भी कैप्टन बना सकते हो, वाइस कैप्टन बना सकते हो, या फिर ऐसा कर सकते हो कि आप अपना ग्रैंड लीग में तो ज़रूर ट्राई करें। प्लेयर टॉप ऑर्डर में हालांकि लास्ट मैच पे बॉलिंग नहीं किया है, लेकिन प्लेयर अच्छे होते हैं तो ट्राई करना ज़रूरी है। बात करेंगे यहाँ पे आ, सारे प्लेयर्स की अगर स्टैट्स की बात करें तो जो भी 11 प्लेयर्स खेलने वाले इनके लिए आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। आप एक झलक देख सकते हो यहाँ पे, चाहो तो वीडियो को पॉज करके प्लेयर की स्टैट्स को आप नोट कर सकते हो। सो जहाँ पे आपके लिए काफ़ी अच्छे रहेंगे, ठीक है। अब्बास गनी विकेट कीपिंग किया है लास्ट मैच पे, प्लेयर बहुत अच्छे हैं, पता नहीं इनको विकेट कीपर, ये खुद ही कैप्टन है टीम के, एक मैच खेला है, दूसरे मैच पे इनको ड्रॉप हुआ था, शायद बॉलिंग नहीं कर रहे थे ये क्योंकि विकेट कीपर में मेंशन था। और अगर ये प्लेयर खेलते हैं और विकेट कीपर में और कोई ऑप्शन आते हैं इनके लिए, सो मेरे हिसाब से ये बॉलिंग करने वाले हैं और इनको आप अपने टीम पे कैप्टन या वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो, चाहे वो सिंगल हो या सेफ टीम हो। ग्यारह मैच पे 270 रन, 17 over eight wickets, full time bowler plus बहुत अच्छे ज़बरदस्त बैट्समैन है। सो इनको आप ट्राई कर लेना आपने ग्रैंड लीग वगैरह में। चलेंगे हम देखेंगे टीम की, यहाँ पे एक टीम बना के रखा हूँ मैं, हाँ, जो कि आप देख सकते हो। <clears throat> कैप्टन मैंने सलमान खान को बनाया है अभी इसीलिए क्योंकि देखो आ, क्या है कि घनी तो लास्ट मैच पे खेला नहीं, अगर घनी खेलते हैं तो कहीं ना कहीं मैं यहाँ पे आ, स्टीवन गॉच की जगह पे घनी को पिक करने वाला हूँ। जैसे कि थोड़ा सा मैं दिखाना चाहूँगा आपको, ये होगा मेरा सिलेक्शन जहाँ पे घनी रहेगा टीम पे। मैंने जैसे कि आपको बोला है कि ब्लैक जो आपको दिख रहा है, ब्लैक कलर का जो टीम दिख रहा है वो स्ट्रॉन्ग टीम है और इसीलिए मैंने ज़्यादा से ज़्यादा प्लेयर वहाँ से पिक किया है। और ये हमारे सिलेक्शन होंगे अगर ये सारे प्लेयर्स खेलते हो तो। अगर कुछ चेंजेस होता है तो वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगे। और भाई एक चीज़ है कि अगर आप यूट्यूब चैनल को फॉलो करना चाहते हो तो सब्सक्राइब करके रखो, जो भी वीडियोस आएंगे आपको अपडेट्स मिलते रहेंगे। वैसे भी टेलीग्राम पे आपको अपडेट प्रोवाइड किया जाता है, फिर भी अच्छा रहेगा कि आप हमारे आ, मतलब सब्सक्राइबर बन के रहे तो ऑटोमेटिकली आपको नोटिफिकेशन भी आते रहेंगे। Thank you for watching my video. अगले वीडियो में मिलते हैं।